ये बात आज से पहले आपसे किसी ने नहीं कही होगी फ्री में जिन्दगी बदलोगे? किसी सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़ने के लिए इनमें से कौन सी चीज चाहिए? रटने की शक्ती? धेर सारा डिसिप्लिन? टालेंट या गॉड गिफ्टिडनेस? पीचर की भगती? इनमेंसे कोई भी नहीं है हैरानी होती है मुझे कि लोग इतनी छोटी से बात नहीं समझ भाते हैं कि बुक्स लिखे हैं सेंटेंसिज में हैं और सेंटेंसिज बने हैं वर्ड्स से Words की study को बोलते है vocabulary और यही वो subject है जो schools में नहीं बढ़ा जाती है English दुनिया की सबसे बड़ी भाषा है इसके अंदर 10 लाख सामान या शब्द है अगर English मुश्किल लगती है तो वो इसलिए नहीं कि grammar नहीं आती इसलिए कि कोई word है जो समझ में नहीं आ रहा अगर word समझ में नहीं आएंगे तो subject समझ में नहीं आएंगे पढ़ाई नहीं कर पाएंगे और रठने के इलावा कोई चारा नहीं बचेगा रठना पढ़ना नहीं होता मेरे नाम धुरुव है और आज से 10 साल पहले मैंने इसी problem को solve करने के लिए एक organization बनाई थी जिसका नाम लोगों फिलिया है आज हमने vocabulary के लिए 11 अलग अलग programs और 14 अलग अलग किताबे लिख रखी है 10 साल के बाद इस साल हम लोग online जा चुके हैं और अब 7 देश हम से पढ़ते हैं 15,000 से जादा बच्चे इस साल के खतम होने से पहले हम अपने इतिहास का सबसे पहला free online course conduct कर रहे हैं च्छे दिन एक हजार से जादा शाम देश है इंग्लिश को देखने का एक बिलकुल नया नजरिया जीरो रुपै आज free मिल रहा है ले लो च्छे लो